आज हम कर रहे हैं important application of Gauss theorem. ठीक है, एप्लीकेशन कर रहे हैं किसकी? गॉस थ्योरम की। पिछले लेक्चर में हमने गॉस थ्योरम के बारे में पढ़ा था। ठीक है, आज हम पढ़ते हैं important application of the Gauss theorem. ठीक है, तो सबसे पहली एप्लीकेशन आती है इसकी, ये क्या होती है देखो, electric field at a point due to infinitely long line of charge wire. ठीक है, electric field at a electric field at a point due to infinitely long line of a charge wire. ठीक है, इनफाइनाइटली लॉन्ग लाइन में क्या है आपका? चार्ज है। ठीक है, अब देखो आपने ले लिया कि consider an infinitely long thin wire with uniform linear charge density. ठीक है, आपने कॉन्टिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में पढ़ा था कि आपका लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, कि एक लाइन में क्या हो आपका चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हो, वो क्या होता है आपका लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है, उसको आप किससे रिप्रेजेंट करते हो? डेल्टा लैम्डा से। क्या किसको रिप्रेजेंट करते हो? लैम्डा से लीनियर चार्ज डेंसिटी को। ठीक है, अब देखो आपने सबसे पहले क्या लिया है, consider an infinitely long thin wire with uniform linear charge density lambda. ठीक है, यूनिफॉर्म जो लीनियर चार्ज डेंसिटी आपने क्या ले ली, लैम्डा। ठीक है, अब देखो इलेक्ट्रिक फील्ड आपने ली है E one and E two due to two line से एलिमेंट। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड आपने ई वन और ई टू क्या ले ली, इलेक्ट्रिक फील्ड दो लाइन एलिमेंट की। ठीक है, अब देखो जो आपका लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन था वो किसमें था, एक लाइन में क्या था, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन था। ठीक है, तो आपके पास क्या हो गया, ये एक लाइन में चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। ठीक है, आपने एक पॉइंट पी वन ले लिया, एक पॉइंट पी टू ले लिया। ठीक है, अब ये देखो कि आपने की थी कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होती है पॉजिटिव में, वो क्या होती है, आउटवर्ड होती है। ठीक है, तो आपकी यहाँ से जो ई वन की इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी वो क्या होगी, आउटवर्ड। ई टू की इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी वो भी क्या होगी आपकी, आउटवर्ड। क्यों होगी? क्योंकि आप किसकी इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हो, पॉजिटिव चार्ज की। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली आर। ठीक है, जो ई है वो वो क्या निकलेगा आपका, ई वन और ई टू के बीच में जो आपका पॉइंट लाई करेगा वो क्या है आपका ई। ठीक है, अब देखो आपको क्या दे रखा है, if we want to calculate the electric field at any point, आपको क्या कैलकुलेट करना है, electric field at any point. ठीक है, एट एनी पॉइंट, किसी भी पॉइंट के ऊपर आपको क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना है। आप कैसे करोगे, P at a distance R, आपने यहाँ पे एक पॉइंट क्या लिया है पी। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने क्या ली है आर।
ठीक है, अब देखो R from the line of a charge, आपका चार्ज किसमें है, एक लाइन में है, ठीक है। लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन किसमें होगा, एक लाइन में, ठीक है। The line of a charge किसमें होगा, एक लाइन में क्या होगा, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। अब आप क्या करोगे, we consider a cylinder of radius R and length L as a Gaussian surface. आप क्या कर रहे हो, आप जो टॉपिक कर रहे हो वो क्या कर रहे हो, important application of Gauss theorem कर रहे हो ना, तो उसमें आपको क्या करना है, गॉसियन सरफेस यूज करना होगा। उसके लिए आपको क्या लेना है, सबसे पहले कंसीडर ए सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल एक जो आपको स्फेयर लेना होगा, उसकी जो आपकी रेडियस होगी वो क्या होगी आर, और जो उसकी लेंथ होगी वो क्या होगी आपके पास उसकी एल, ठीक है। तो आपने क्या लिया, देखो एक सिलेंडर ले लिया, ठीक है, सिलेंडर टाइप का क्या ले लिया, एक सिलेंडर, एक सिलेंडर टाइप का कोई भी ऑब्जेक्ट ले लिया, ठीक है। आपने एक सिलेंडर ले लिया, फिर आपने क्या किया, लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है तो उसमें क्या होगा आपका, एक लाइन में क्या होगा, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। आपने यहाँ से यहाँ तक की आपने डिस्टेंस क्या ले ली, आर, ठीक है। एल क्या है इसकी लेंथ, देखो यहाँ पे दे रखा है, क्या दे रखा है देखो, we consider a cylinder of radius R, जो आपका सिलेंडर है उसकी रेडियस क्या आपके पास आर है और उसकी लेंथ क्या है L as a Gaussian surface. अब आपको क्या निकालना है, गाजियन सरफेस निकालना। आप कैसे निकालोगे, आपने एक सिलेंडर ले लिया, ठीक है। लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है आपका, एक लाइन में क्या होता है चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन। आपने के ले, क्या ले ली, एक एल लेंथ ले ली, ठीक है। अब देखो आपने इस पॉइंट से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली आर, ठीक है। तो आपने यहाँ से यहाँ पे आपने क्या किया है, एक स्मॉल एलिमेंट कट किया है डी एस सरफेस का, ठीक है। यहाँ से जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी वो क्या निकलेगी, जो पॉजिटिव चार्ज होता है उसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकलती है वो क्या निकलती है आपकी आउटवर्ड, मतलब बाहर की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड निकल गई, ठीक है। और ये क्या आपका नीटा यूनिट वेक्टर, ठीक है। अब देखो डी एस क्या है आपका, small elementary surface area, the electric field at the surface will be outward. क्यों, क्यों है जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आउट-, आउटवर्ड, क्योंकि आप क्या यूज कर रहे हो, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। The unit vector normal to the D S is in the direction of E and electric field, ठीक है। अब जो यूनिट वेक्टर है normal to the D S, D S क्या है आपका, जो स्मॉल सरफेस आपने कट किया है वो is in the direction of the electric field. यहाँ पे क्या है, क्या है देखो, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और जो यूनिट वेक्टर है वो क्या है, पैरेलल है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और जो यूनिट वेक्टर आपका नीटा है वो क्या है आपका, पैरेलल हो गया, ई डॉट नीटा, ठीक है। ई डॉट नीटा डॉट प्रोडक्ट हटाओगे तो आप यहाँ पे क्या आ जाएगा, E N cos of zero, ठीक है। कोस ऑफ जीरो आपके पास क्या होता है, वन। नीटा की जगह भी आप क्या वैल्यू पुट कर दोगे, वन, क्योंकि यूनिट वेक्टर की आपकी वैल्यू क्या आती है, वन। तो यहाँ पे क्या आ गया, ई आ गया, ठीक है। किस पे निकला है ये, एट सरफेस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है आपका यूनिट वेक्टर नीटा, तो ये क्या है, इसके परपेंडिकुलर में है ना, तो परपेंडिकुलर में क्या होगा आपके पास, देखो but the ends of the cylinder, जो एंड्स है सिलेंडर का वहाँ पे क्या होगा, ये दोनों क्या है, perpendicular. But the ends of cylinder, जो इलेक्ट्रिक फील्ड और जो यूनिट वेक्टर आपका नीटा है वो क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। परपेंडिकुलर है तो आपका कौन सा एंगल बनेगा, 90 डिग्री का। अगर आप ई डॉट नीटा करोगे, ठीक है, फिर आप क्या करोगे, आप उसका डॉट प्रोडक्ट हटाओगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, E dot eta cos of 90। Cos of 90 की वैल्यू आपके पास क्या होती है, जीरो। तो आपका यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो क्या आ जाएगा, zero, E dot eta. Hence no contribution to the ends to electric field. Ends में क्या होगा, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और जो अपना यूनिट वेक्टर नीटा है ना वो क्या है, परपेंडिकुलर। तो अपनी जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी वो क्या आ जाएगी, zero. Hence no contribution to the ends of the electric field. Ends के ऊपर क्या होगा, जो कंट्रीब्यूशन है इलेक्ट्रिक फील्ड का वो नहीं होगा। The only electric flux is due to the surface of the cylinder. जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी वो कहाँ पे निकलेगी, सरफेस के ऊपर निकलेगी, ठीक है। अब इसके बाद आता है आपका, इसके आगे नेक्स्ट देखो, इसके बाद आप क्या यूज़ करोगे, gauss law, ठीक है। तो आपने यहाँ तक, यहाँ तक तो कर लिया। The only electric flux is due to the surface of the cylinder. जो आपके इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकलेगा वो कहाँ पे निकलेगा, सरफेस ऑफ द सिलेंडर, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, एप्लीकेशन कर रहे हो, ठीक है, किसकी, gauss law की, ठीक है। अब आप किसका यूज़ करोगे, यूजिंग gauss law. Gauss law क्या होता है, line integral of the E dot eta into D S is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। अब देखो आप ई डॉट नीटा करोगे, आपने यहाँ पे किया था, देखो जो आप अपना क्या था, सरफेस पे क्या है, ये दोनों पैरेलल है ना, तो आप किस पे निकाल रहे हो, सरफेस पे ही निकाल रहे हो, क्योंकि ये परपेंडिकुलर में तो क्या होगा आपका निकलेगा ही नहीं कोई, क्यों नहीं निकलेगा, क्योंकि इसकी वैल्यू इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या निकल आएगी, जीरो, क्योंकि ई और जो एन है वो क्या है, परपेंडिकुलर, तो कोस नाइन्टी क्या होता है आपके पास, जीरो होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकलेगा ही नहीं, कहाँ पे निकलेगा, सरफेस पे, ठीक है। तो अब देखो E dot eta into D S आपका किसके इक्वल आ जाएगा, E dot D S, line integral of the E dot D S is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। आप ई को बाहर निकालोगे, लाइन इंटीग्रल ऑफ किसका कर दोगे, D S is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। अब देखो जो आपका सिलेंडर होता है ना, उसका जो, जो स्फीयर का जो सिलेंडर का है ना, वो फॉर्मूला होता है डी एस का। डी एस क्या होता है उसका सरफेस का, वो क्या होता है टू पाई आर, ठीक है। एल आपने क्या यूज़ किया है, लेंथ। जो आपका सिलेंडर का जो सरफेस का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, डी एस आपने किसको यूज किया है, जो स्मॉल एलिमेंट्री सरफेस कट किया है, वो आपको सिलेंडर का क्या होता है टू पाई आर, ठीक है। एल आपने क्या यूज़ किया है, लेंथ, ठीक है। E into two pi R L is equal to Q upon epsilon naught. आप यहाँ से क्या करोगे, ई की वैल्यू निकालोगे तो आपके पास क्या आ जाएगी, Q upon two pi epsilon naught R L, ठीक है। इलेक्ट्रिक यहाँ से ई की वैल्यू निकालोगे तो क्यू अपॉन ये क्या चले जाएगा, इसके अपॉन में चला जाएगा, ठीक है। अब आपको पता है कि लैम्डा आपको आप किसमें यूज करते हो, आप लीनियर चार्ज डेंसिटी को, ठीक है। जो लैम्डा होता है आपने ये किया था, किसमें किया था, कॉन्टिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में किया था। लैम्डा इज इक्वल टू आपने किया था D Q upon D L लिया था, लेकिन इसमें जो आप चार्ज यूज कर रहे हो वो क्या यूज कर रहे हो, क्यू, और जो लेंथ यूज कर रहे हो वो क्या यूज कर रहे हो, एल, ठीक है। तो लैम्डा इज इक्वल टू आपके पास क्या आ जाएगा, चार्ज अपॉन लेंथ। अगर आप यहाँ से क्यू की वैल्यू निकालोगे तो आपके पास क्या आ जाएगी, लैम्डा इंटू एल, ठीक है। अब आप इस वाले इक्वेशन में क्या करोगे, क्यू की जगह आप lambda into L value put कर दोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, is equal to lambda L upon two pi epsilon naught R L, ठीक है। बाद में आपके पास क्या होगा, एल से एल आपका कैंसिल हो जाएगा, जो ई की वैल्यू निकलेगी आपके पास वो क्या निकल आएगी, lambda upon two pi epsilon naught R, ठीक है। अब जो आपकी ई की वैल्यू निकली है वो क्या निकली है, lambda upon two pi epsilon naught R, ठीक है। ये किसमें निकली है, स्केलर फॉर्म में। अगर आप इसको वेक्टर फॉर्म में निकालोगे तो क्या हो जाएगा, आपके पास एक यूनिट वेक्टर और ऐड हो जाएगा, तो आपके पास E, E is equal to electric field आपके पास क्या निकल आएगी, lambda is equal to two pi epsilon naught R into में आर का यूनिट वेक्टर, ठीक है। यूनिट वेक्टर क्यों आया, क्योंकि आपने क्या किया इसको वेक्टर फॉर्म में, ठीक है। जो इसका ग्राफ बनता है वो क्या बनता है, क्योंकि देखो आप यहाँ पे क्या करोगे, जो यूनिट वेक्टर होता है वो क्या होता है, खुद वेक्टर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो आर अपॉन आर, आर आ जाएगा, तो आर क्या आ जाएगा, lambda upon two pi epsilon R square into R का वेक्टर। जो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ आता है वो ऐसे आता है, क्योंकि आपके पास जो रिजल्ट आएगा इसको खोलोगे तो आपके पास ये आएगा lambda upon Two pi epsilon naught R into R upon R का वेक्टर। तो आपके पास ये हो जाएगा lambda upon two pi epsilon naught R square into में आर वेक्टर, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर स्क्वायर के, तो इसका ग्राफ ऐसे बनेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड और आर के बीच में ग्राफ बनेगा, ठीक है। इसके बाद आती है जो इसकी सेकंड जो इसकी एप्लीकेशन होती है वो देखो, electric field at a point due to uniformly charge spherical shell, ठीक है। आप क्या निकाल रहे हो, इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हो at a point due to uniformly charge spherical shell. Uniformly charge spherical shell है आपके पास, ठीक है। आप उसके ऊपर क्या निकाल रहे हो, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, ठीक है। आपने क्या लिया, देखो if plus Q charge is given to a spherical shell, ठीक है। आपने क्या लिया, एक दो क्या ले ली, स्फेरिकल सेल ले ली, ठीक है। इस पे आपने चार्ज क्या ले लिया, प्लस क्यू ले लिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपने जो डिस्टेंस ली है ओ पॉइंट से यहाँ तक की वो ले ली आर, यहाँ से यहाँ तक की ले ली आर, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की। फिर आपने क्या किया, डी एस एक स्मॉल एलिमेंट कट कर दिया, यहाँ पे आपने क्या ले लिया, कोई भी पॉइंट पी ले लिया, ठीक है। जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगी वो ऐसे निकलेगी, और जो इसका निट्टा होगा यूनिट वेक्टर वो क्या होगा, इसके इलेक्ट्रिक फील्ड के पैरेलल में आ जाएगा। अब देखो if point P is outside the shell, जब आपका क्या होगा, पी क्या होगा, आउटसाइड द सेल, ठीक है। आउटसाइड द सेल मतलब सेल के बाहर होगा, तो क्या होगा आपका, देखो जो आपका स्मॉल are है वो किससे क्या होगा, कैपिटल आर ग्रेटर देन होगा स्मॉल are से, ठीक है। अब देखो then we draw Gaussian surface as a sphere of a radius R. आपने क्या ले लिया, देन वी ड्रॉ, आप ड्रॉ कर रहे हो क्या, Gaussian surface as a sphere of a radius R, ठीक है। अब आपने क्या लिया, डी एस ले लिया आपने, स्मॉल एलिमेंट्री सरफेस कट किया वो, ठीक है। जो इलेक्ट्रिक फील्ड आई वो पैरेलल आ गई नीटा यूनिट वेक्टर के, ठीक है। अब देखो आपका क्या आ गया, ई डॉट नीटा, यहाँ से ई कैसे निकला, क्योंकि आप निकालोगे E dot eta into cos of zero, cos zero आपके पास क्या आ जाएगा वन, नीटा यूनिट वेक्टर है तो वो भी वन हो गया, तो आपके पास क्या निकल के आ जाएगा ई। अब आपको पता है कि आपका गॉस लॉ क्या होता है, line integral of the E dot eta into D S is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। उसके बाद आपके पास क्या आएगा, देखो आप, आपने क्या लिया, ये वाली गॉस थ्योरम ले ली, line integral of the E dot eta into D S is equal to Q upon epsilon naught लिया था, तो ई डॉट नीटा आपके पास क्या आ जाएगा, ई बच जाएगा, तो line integral of the E dot D S is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। अब आप लाइन इंटीग्रल किसका करोगे, डी एस का करोगे, तो स्फेयर का क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वेयर, तो डी एस जो स्फेयर का जो आपका Line integral of the D S होता है वो क्या होता है, four pi r square is equal to Q upon epsilon naught. आप यहाँ से ई की वैल्यू निकालोगे तो आपके पास क्या आ जाएगी, one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ठीक है। इसको आपने ले लिया इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। अब देखो आपका point when point lies outside the cell, अगर आपका पॉइंट कहाँ पे लाई करता हो, आउटसाइड द सेल, ठीक है, तो आप सिग्मा किसमें यूज करोगे, sigma is equal to surface charge density. Sigma आप किसमें यूज करते हो, जो आपका सरफेस चार्ज डेंसिटी होता है उसमें यूज करते हो। आपने इन सब के बारे में वहाँ पे भी पढ़ लिया था, continuous charge distribution. Continuous charge distribution में आपने पढ़ा था वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा था, सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा था, ठीक है, और लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा था, ठीक है। जो आपका सिग्मा होता है वो किसके इक्वल होता है, देखो चार्ज अपॉन सरफेस एरिया, ठीक है। सरफेस का एरिया क्या होता है स्फीयर का, Q upon four pi r square, four pi r square होता है। चार्ज क्या होगा इसमें, क्यू हो गया, ठीक है। यहाँ से अगर आप क्यू की वैल्यू निकालोगे तो सिग्मा क्या आ जाएगा इसके इंटू में आ जाएगा, सिग्मा इंटू में फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब देखो जो आपकी इक्वेशन फर्स्ट थी वो आपके पास क्या आई थी, E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. यहाँ पे आप क्या करोगे, क्यू की वैल्यू पुट कर दोगे, आपके पास एक नई इक्वेशन आ जाएगी, E is equal to one upon four pi epsilon naught sigma dot four pi r square upon r small r square, ठीक है। अब देखो आपकी ई की वैल्यू यहाँ से क्या निक-, निकलेगी, जब आप इसको सोल्व करोगे फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और ऊपर क्या बच जाएगा, sigma capital R square upon में क्या बच जाएगा, epsilon naught small r square. इसको आपने ले लिया इक्वेशन सेकंड, ठीक है। अब देखो if point lies of the cell, अगर आपका पॉइंट कहाँ पे लाई करे, सेल के ऊपर लाई करे, तो आपकी आर की वैल्यू क्या होगी, स्मॉल are की वैल्यू किसके इक्वल होगी, कैपिटल आर की, ठीक है। फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, जो ये वाली इक्वेशन है फर्स्ट, इसमें आप क्या करोगे, स्मॉल are की जगह आप क्या पुट कर दोगे, कैपिटल आर। आपके पास एक नई इक्वेशन आ जाएगी, E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon A R A square, ठीक है। अब देखो जो आपकी इक्वेशन टू थी, ठीक है, फ्रॉम इक्वेशन टू आपने इक्वेशन फर्स्ट में तो पुट कर दिया R is equal to R. अब आप क्या करोगे, जो आपकी इक्वेशन टू है उसमें भी क्या पुट करोगे, small r equal to capital R, ठीक है। तो आपके पास ये वाली इक्वेशन आ जाएगी, सिग्मा स्मॉल are की जगह आपके कैपिटल आर था यहाँ पे, अब साइलेंट नोट स्मॉल are की जगह आपने क्या पुट कर दिया, कैपिटल आर, क्योंकि ये वाली कंडीशन है इसमें कि स्मॉल are है वो किसके इक्वल है, कैपिटल आर के। जो आपके पास इक्वेशन सेकंड आएगी फिर स्मॉल आर कैपिटल आर के इक्वल हो जाएगा, तो आपके पास ये एक नई इक्वेशन आ जाएगी, E is equal to sigma upon epsilon naught capital R square upon capital R square, ठीक है।
अब देखो कैपिटल आर स्क्वायर से कैपिटल आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा आपका। जो ई की वैल्यू निकलेगी आपके पास वो क्या निकलेगी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नोट, ठीक है। अब देखो जो आपका थर्ड केस बनेगा इसके अंदर वो क्या बनेगा, if point P lies within the shell, अगर आपका पॉइंट लाइज कहाँ पे करे, within the shell, R is greater than किसके होगा, कैपिटल आर के, ठीक है। अब देखो वहाँ पे आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या निकलेगी, जीरो निकलेगी। क्यों निकलेगी, देखो no charge exist within the shell, ठीक है। जो आपका विद इन द सेल होगा ना उसमें आपका कोई चार्ज नहीं होगा। देखो आपने क्या क्या निकाला है, देखो आपने सेकंड जो एप्लीकेशन की है electric field at a point due to uniformly charge spherical shell, ठीक है। सबसे पहले केस आपने क्या किया है, आपने इफ।